हेलो गाइस, तो आज हम जानने वाले हैं कि किस तरह से आप जब कभी क्यूआर कोड फटा हो या फिर उसके ऊपर कुछ लिक्विड वगैरह लग जाए या फिर वो कभी मिट जाए तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं। तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप पैकेट पे दिया हुआ जो क्यूआर कोड होता है उसके नीचे जो मैनुअल कोड लिखा हुआ था आप उसको टाइप करके अपने पैकेट को डिलीवर कर सकते हैं, या फिर आ, दूसरा केस क्या है कि ये तो आपका हो गया कि आपके पार्सल पे है और आपने वहाँ से देख के कर लिया, लेकिन अगर आपके क्यूआर कोड के नीचे जो नंबर है वो भी मिट गए हैं या उसमें भी कोई दिक्कत है तो आप उसको सबसे पहली बात कि अमेज़न ऑफिस से तो पिक ही नहीं करेंगे, और अगर अमेज़न ऑफिस से पिक कर लेते हैं उसके बाद अगर रास्ते में कहीं कुछ होता है तब गड़बड़ होता है, तो आप उनके कस्टमर्स के लोकेशन पे जब जाने के बाद कस्टमर का आई हैव अराइव करते हैं तो उसमें मैनुअल आईडी नीचे आ जाती है, तो वहाँ से आप राइट डाउन कर सकते हैं और उसके बाद उसको डाल के मैनुअल आप पैकेट को डिलीवर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं आपको सिर्फ जानकारी के लिए बता रहा हूँ, लेकिन आप इसको यूज मतलब आप किसी जानबूझ के यूज नहीं कर सकते हैं। अगर कभी इमरजेंसी में कुछ हो जाता है तब आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक पार्सल है तो इसको स्कैन करना है। तो देखिए यहाँ पे क्यूआर कोड में कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो हम इसको मैनुअल करेंगे, तो मैनुअली इंटर Parcel-Id, ठीक है। तो यहाँ पे हम जैसे क्लिक सेलेक्ट करेंगे तो ये इसकी आईडी होती है, आप इस तरह से यहाँ पे टाइप करेंगे और इसके बाद हम कंफर्म करेंगे, ठीक है। कॉपी भी कर लिया ताकि आपको बाद में फ़ायदा हो, ठीक है। तो राइट स्वाइप करेंगे तो ये आपका पैकेट स्कैन हो जाएगा। यहाँ पे दिखा रहा है टोटल उन्नीस पार्सल आज हमको मिले हैं और आज हम उन्नीस पैकेट अपने डिलीवर करेंगे, ठीक है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है, मतलब इतना कुछ खास नहीं, लेकिन मुझे बता दिया जाए क्योंकि कभी-कभी ज़रूरत पड़ जाती है नई डिलीवरी पार्टनर्स के लिए, ठीक है।